जै श्री किष्णा आप लोगों ने गाजर की खीर और गाजर का अलवा तो बहुत बार खाया होगा लेकिन आज मैं आपको सिखाने जा रही हूँ गाजर की रबडी ये केवल देखने में ही सुन्दर नहीं लग रही है बलकि ये खाने में भी बहुत टेस्टी होती है लेकिन यह आपको तब पता चलेगा जब आप एक बार इसको ट्राइ करोगे तॉ आप इसकी रेसिपी को ट्राइ करना बिल्कुल न भूले और चलिए अब हम देखते गाजर की रबडी की रैसिपी गाजर की रबडी बनाने के लिए हमने गाजर को अच्छे से दो कर छील कर छोटे छोटे टुकडों में काट लिया है और मैं ये एक बाउल गाजर का यूज़ कर रही हूँ आदा बाउल शुगर आठ से दस किश्मिश आठ से नो बादाम मैंने एक बाउल गाजर का यूज़ किया है तो मैं दो बाउल दूद का यूज़ करूँगी दो बाउल दूद से रबडी की जो consistency है वो एकदम perfect हो जाएगी अगर तीन बाउल दूद का यूज़ करेंगे तब भी कोई problem नहीं है बस हमें उसको थोड़ा थिक करने के लिए ज़्यादा पकाना पड़ेगा और अगर दूद ज़्यादा है तो रबड़ी का टेस्ट भी ज़्यादा बढ़ जाएगा तो आप चाहे तो इसमें थोड़ा दूद की मात्रा ज़्यादा बढ़ा सकते हैं मैं इसमें दो चमच गी का यूज़ कर रही हूं, मैंने प्रेशर कुकर में दो बाउल पानी डालकर गाजर डाल दिया है, अब हम इसे दो से तीन सीटी तक पकाएंगे, हमारी गाजर पक चुकी है, अब हम इसका सारा पानी निकाल कर इसको ग्राइंड कर लेते हैं, तो हम इसमें दूट डालकर उसका रबड़ी में यूज़ करेंगे, मैं कडाई में दो चमच गी डाल रही हूं, जब ये गी गरम हो जाएगा, तो मैं इसमें गाजर का पैस्ट डाल दूंगी, हमारा गी गरम हो चुका है मैं इसमें गाजर का पैस्ट डाल देती हूँ गाजर का पैस्ट डालने के बाद इसे 10 से 15 मिनिट तक लगातार ही लाना है ताकि ये चिपके नहीं इसको भूनते हुए गाजर का पूरा पानी खतम हो जाएगा गी और घाजर अच्छे से मिक्स हो जाएगे और गी जो है वो किनारे चोड़ने लग जाएगा ये देखिए अच्छे से थोड़ा थिक हो गया है और गी भी किनारों से चूट गया है तो अब हम इसमें थोड़ा सा इसको दो मिनिट और चला लेते हैं और इसके बाद हम इसमें शुगर एड़ कर लेंगे गेस का फ्लेम हमेशे मीडियम ही रखे लो नहीं करें हमने इसमें शुगर डाल दिया है अब हम इसको मिक्स करके इसमें दूट डाल देते हैं हमने एक बाउल इसमें दूट डाला है जब यह दूद अच्छे से उबलना स्टार्ट हो जाएगा और थोड़ा सा थिक हो जाएगा तो हम इसमें दूसरा बाउल दूद भी डाल देंगे हमारा दूद अच्छे से बॉइल होना स्टार्ट हो गया है अब यह थोड़ा सा थिक हो जाएगा तो हम इसमें और अपना बच्छावा दूद भी यूज़ कर लेंगे कि अब अब हम इसे लगतार चलाना है और जब तक यह ठीक नहीं हो जाता है तब तक हमें इसको पकाते रहना है कि यह देखिए रबडी अच्छे से पकर रही है और अच्छे से बॉयल हो रही है हम इसको बाद मिनिट के लिए और पकाएंगे उसके बाद हम गेस बंद कर देंगे आप चाहिए थोड़े ड्राइफ रूट अभी इसमें डाल सकती है और थोड़े गार्णिशिंग में भी यूज कर सकती है रबडी तयार हो गई है मैंने गेस बंद कर दिया है अब मैं इसको एक बाउल में ले लेती हूं मैंने इसको बाउल में ले लिया है और इसको ड्राइफ रूट से सर्व कर लिया है आप चाहे तो इससे गर्मा गरम खाए और चाहे तो आप इससे फ्रिज में ठंडा करके खाए पर इस रेसेपी को आप एक बार जरूर ट्राइ करें आपको अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले थैंक यू प्रूले घर टूले तो हमाई बार जरा लगी हो आपको अच्छी लगी हो में जूले तो हमारे तो हमारे चाहे ज़त कर लगी हो जाए जरी और करें।